बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको स्ट्रॉबेरी जैम घर पे बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही इजी है, बहुत ही आसानी से ये बन जाता है और बहुत ही हाइजीनिकली साफ़ होता है ये, क्योंकि घर पे आप इसे बनाएंगे तो ये बिल्कुल साफ़ होगा और बहुत ही इसका टेस्ट मज़े का आएगा। एप्पल जैम मैं पहले बनाना सिखा चुकी हूँ, अगर आपने उसकी रेसिपी नहीं देखी तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, तो आप उसकी रेसिपी भी देख सकते हैं। चलें इसको बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल हैं।
स्ट्रॉबेरी जैम बनाने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है। उसके लिए हमें चाहिए होगा चॉप की हुई इस तरह से बिल्कुल बारीक आपने स्ट्रॉबेरीज काट लेनी है। तकरीबन 1 कप के करीब मैं ले रही हूँ, मैं कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा कर लीजिएगा। और तकरीबन हाफ़ कप के करीब शुगर यानी चीनी लेंगे। एक पैन लेंगे और इसमें हमने चॉप की हुई जो स्ट्रॉबेरीज ली थी वो डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे थोड़ा सा कुक कर लेंगे। ये देखें जी, तो कुक होते तकरीबन 3 मिनट गुजर चुके हैं और देखें स्ट्रॉबेरीज़ ने अपना पानी कितने अच्छे से छोड़ दिया है और मैंने इसमें कुछ भी पानी वगैरह ऐड नहीं किया था। और ये देखें बहुत ही अच्छे से ये गल भी गई हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, अब हम इसमें शुगर ऐड कर देंगे और इसे फिर हम मिक्स कर लेंगे और दोबारा से हम इसे मीडियम फ्लेम पे तकरीबन 5 से 10 मिनट के लिए हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए जी, तकरीबन 6 से 7 मिनट गुजर चुके हैं और जैम तकरीबन हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसे टेस्ट कर लेंगे। टेस्ट किस तरह से करेंगे, थोड़ा सा हम पोर्शन लेंगे और इस तरह से इसका प्लेट पे हम डाल के हम देखेंगे। ये देखें साइड्स पे देखें, इसने पानी बिल्कुल नहीं छोड़ा। टेस्ट करने के लिए ज़रूरी है कि आप इसको प्लेट पे डालें। अगर ये पानी साइड्स पे छोड़ने लगे इसका मतलब है तो कि थोड़ी सी और ज़रूरत है इसे पकने की। तो ये देखिए हमारा बहुत ही परफेक्ट तरीके से ये पक चुका है, इसने पानी बिल्कुल नहीं छोड़ा। अब हम इसको ठंडा कर लेंगे।
हमारा Homemade Strawberry jam बिल्कुल तैयार है। I hope कि आपको बहुत पसंद आया होगा। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में डालकर तकरीबन 1 महीने तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और इसको लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो बेल आइकन दिया है उसे भी प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।